आजकल आप लोग एक नाम काफी चर्चा में सुन रहे हैं, सुर्खियों में बना हुआ है, वो नाम है अमृतपाल सिंह। और इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे। जो खालिस्तान आंदोलन है ना, जो खालिस्तान देश बनाने की बात होती है, इसका नेतृत्व अभी अमृतपाल सिंह कर रहे हैं। और आपने हाल ही में देखा होगा, इन्होंने होम मिनिस्टर तक को चुनौती दे डाली थी। और इन्हें आप लोग देखते होंगे कि इनको, इनके चारों ओर हथियार से लैस इनके गार्ड होते हैं अपनी सुरक्षा के लिए। और आप देखते हैं कि घूमते रहते हैं, चुनौती देते रहते हैं, अलग देश बनाने की बात करते रहते हैं। और अगर हम लोग खाल, खालिस्तान आंदोलन की बात करें ना, तो एक सिख अलगाववादी आंदोलन है। और जो आप लोग पंजाब देखते हैं ना, ये पंजाब देख रहे हैं ना, इसे अलग भूमि सिखों के लिए बनाने की बात होती रहती है, अलग देश बनाने की बात होती रहती है। और इससे पहले आप लोगों ने एक नाम और सुना होगा, जरनैल सिंह भिंडरावाले का नाम। उन्हीं की तरह आप देखते हैं कि ये लुक रखते हैं और इन्हें अमृतपाल सिंह को 2.0 भिंडरावाले नाम भी दिया जा रहा है। अगर हम लोग भिंडरावाले की बात करें तो उन्नीस सौ तिरासी चौरासी के समय आप लोग जाइए और आप देखेंगे कि क्या उस समय खालिस्तान आंदोलन का नेतृत्व जरनैल सिंह भिंडरावाले कर रहे थे। और पहले कांग्रेस ने इनकी काफी मदद की और इन्होंने कांग्रेस को चुनाव जिताने के लिए प्रचार प्रसार भी किया, लेकिन बाद में आप देखिए कांग्रेस को लगा अब हाथ पार हो रही है, तो इंदिरा गांधी उस समय प्रधानमंत्री थी हमारे देश की, तो उन्होंने ऑपरेशन ब्लू स्टार चलाया उन्हीं के कार्यकाल में। और आप देखते हैं कि भिंडरावाले उसमें मारा जाता है और फिर आप देखते हैं कि उन्हीं के इंदिरा गांधी के गार्ड, सुरक्षा गार्डों ने उन्हीं की हत्या कर दी। उसके बाद हमारे देश में सिख विरोधी दंगे हुए और बहुत सारे लोगों की डेथ हो गई, उसमें हत्याएँ कर दी जाती हैं। तो बड़ी त्रासदी रही वो, और उस तरह की दूसरी घटना ना हो, हम लोग तो यही दुआ कर सकते हैं। और आप लोगों को इनके बारे में अगर आप लोग देखें, पंजाब को देखें, तो आप सभी जानते हैं कि 1947 तक जो पाकिस्तान में पंजाब पड़ता है ना, वो भी भारत का हिस्सा था। और पंजाब की अभी वर्तमान पंजाब की राजधानी चंडीगढ़ है। इसकी सीमा आप देखेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है, राज्यों में राजस्थान हो गया, हरियाणा हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, जम्मू कश्मीर हो गया। अगर आप अगर आप लोगों ने अमृतपाल सिंह को सुना होगा तो वो ना तो संविधान में ना ही न्यायपालिका पर भरोसा करने की बात करते हैं, वो कहते हैं हम इसे नहीं मानते हैं। और पंजाब को अगर राज्य बनाने की बात हो तो 1 नवंबर 1966 में इसे राज्य बनाया गया था। विधानसभा में यहाँ 117 सीटें हैं, राज्यसभा में 7 सीटें हैं, लोकसभा में 13 सीटें हैं। पचास हजार तीन सौ बासठ वर्ग किलोमीटर में आपका पंजाब फैला हुआ है।
अमृतपाल सिंह का जन्म उन्नीस सौ तिरानवे में संधू, इनका पूरा नाम है अमृतपाल सिंह संधू, अमृतसर जिले की बाबा बकाला तहसील के जालूपुर खेड़ा गांव के रहने वाले, यहीं इनका जन्म हुआ जाता। और कहते हैं कि 2022 में काम के लिए दुबई चले गए थे और उसके बाद उसमें इन्होंने कितना प्लस टू स्तर की पढ़ाई की हुई है और उसने दुबई में परिवहन व्यवसाय में काम किया। और फिर आप देखते हैं कि भारत लौटकर वारिस पंजाब दे को संभालने के लिए 2022 में वो भारत वापस आ जाते हैं। और amritpal singh khalistan समर्थक आतंकवादी जरनैल सिंह भिंडरावाले का हिस्सा है। और देखिए कई लोग इन्हें धर्मगुरु मानते हैं और एक तरह से आप देखिए कि धार्मिक नेता भी मानते हैं, और लेकिन सरकार की बात माने तो ये आतंकी इनके आगे लगाया जाता है। आजकल उन्हें अमृतपाल सिंह को भिंडरावाले 2.0 कहा जा रहा है। और आपको बता दूं कि amritpal singh dubai में रह रहा था, लेकिन पिछले साल आप देखेंगे वारिस, वारिस पंजाब दे संस्थापक दीप सिद्धू की मौत हो गई थी 2021 में, और इस संगठन की बागडोर संभालने के लिए भारत लौटकर आ गया था ये, और इसके बाद से वो इस संगठन की कमान संभाल रहे हैं। वारिस पंजाब दे क्या है? ये पंजाब की विधानसभा चुनाव से पहले दीप सिद्धू, जो अब इस दुनिया में नहीं है, उसने 30 सितंबर 2021 को इस संगठन की स्थापना की थी। और आपको बता दूं कि इस संगठन का मतलब है पंजाब के अधिकारों की रक्षा करना। इस संगठन के लिए कई सारे युवाओं को जोड़ा गया था और इसको सबसे पहले पहचान मिली थी। और गणतंत्र दिवस के मौके पर लाल किले पर हिंसा हुई, हिंसा के दौरान, क्योंकि उस समय दीप सिद्धू ने इसका साथ लेकर कहा था कि ये एक ऐसा संगठन है जिसके जुड़कर हर पंजाब की हक की लड़ाई लड़ेंगे। और इसी के साथ उन्होंने खालिस्तान समर्थक पार्टी का भी समर्थन किया था और जिसके कारण उसके लिए चुनाव प्रचार भी किया था। लेकिन चुनाव से पहले 15 फरवरी 2022 को उसकी सड़क दुर्घटना में मौत हो गई थी और जिसके कारण अब इसकी कमान संभाली है अमृतपाल सिंह ने, और उन्होंने इसके जरिए दोबारा से युवाओं को जोड़ना शुरू कर दिया है। और भिंडरावाले जैसा लुक रखते हैं, पहनावा रखते हैं। और इस संगठन के मुखिया के तौर पर अमृतपाल सिंह को चुना गया था, जो उन्होंने कहा है कि भिंडरावाले मेरी प्रेरणा है। किसकी? अमृतपाल की। और जो रास्ता उन्होंने दिखाया है अमृतपाल उसी पर चलू, चलूंगा, ये कह रहे हैं। और मैं बिल्कुल उनके जैसा बनना चाहता हूं, क्योंकि हर एक सिख उनके जैसा बनना चाहता है। इसलिए मेरे खून का हर कतरा समर्पित है। हमारी आज़ादी लूटी जा रही है, हमारे गुरु का अपमान किया जा रहा है और जिसके कारण हमें एक कदम उठाना पड़ रहा है। इसलिए उन्होंने भिंडरावाले जैसा लुक रखा है। किसने? अमृतपाल सिंह ने। विकिपीडिया की माने तो वह सिख धर्म के प्रसार के लिए अमृत संचार अभियान भी चलाता है और उसने अपना पहला अमृत प्रचार अभियान राजस्थान के श्री गंगानगर में आयोजित किया था और जिसमें तकरीबन आप देखें छह सौ सैंतालीस लोगों ने अमृत ग्रहण किया था और खालसा सिखों का हिस्सा बने थे। और इसके बाद उसने घर वापसी अभियान भी शुरू किया था। आनंदपुर साहिब में उसने 927 सिखों, हिंदुओं और ईसाइयों को अमृत ग्रहण कराया था। और कहते हैं कि इस काम में हरियाणा सरकार के अधीन हरियाणा गुरुद्वारा प्रबंधक समिति ने उसका समर्थन भी किया था उस समय।
और अमृतसर में उसने एक और बड़ा अमृत प्रचार अभियान चलाया था, जिसमें पूरे भारत के 1027 सिखों और हिंदुओं ने अमृतपान किया था, खालसा सिख बने थे। पंजाब में युवाओं में नशे की लत के बढ़ते हुए मुद्दे के जवाब में एक नशा विरोधी अभियान भी इसने शुरू किया था, सामाजिक कार्य। उसकी वजह से तकरीबन सात सौ चौवन युवाओं को नशे की लत से उबरने में मदद मिली और उसका कहना है कि अमृत संचार से युवाओं में नशा मुक्ति आएगी, पूरे राज्य में से नशे से मुक्त होगा। केंद्र सरकार को चुनौती दे डाली थी। इंडिया टुडे की अगर खबर माने तो अमृतपाल ने हाल ही में अपने समर्थकों पर होने वाले छापेमारी पर केंद्र सरकार चुनौती दी थी और इन्होंने कहा था, मैं सरकार से कहना चाहता हूँ कि अगर वे मुझे गिरफ्तार करना चाहते हैं तो मुझे जगह बताएं। एक तरह, एक तरफ सरकार कह रही है कि वे मुझे ढूंढ रहे हैं, दूसरी तरफ वे कहते हैं जानते हैं कि मैं कहाँ था, फिर से झूठ क्यों बोला, बोल रहे हैं, वे छापेमारी कर रहे हैं। फिर आप देखेंगे कि गृह मंत्री और हिंदू राष्ट्र को लेकर भी इन्होंने काफ़ी विवाद खड़ा किया था। उसने हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को परोक्ष रूप से धमकी दी थी। 19 फरवरी 2023 को पंजाब के मोगा जिले के बुद्ध सिंह बाबा बाला गांव में उसने संकेत दिया था कि न्यूज एजेंसी ए एन आई के मुताबिक अमृतपाल सिंह ने अपने बयान में कहा कि अमित शाह ने कहा था कि खालिस्तान आंदोलन को नहीं बढ़ने देंगे और इन्होंने कहा कि इंदिरा गांधी ने भी ऐसा किया था और अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको नतीजे भुगतने होंगे। अगर गृह मंत्री हिंदू राष्ट्र की मांग करने वालों से यही कहते तो मैं देखूंगा कि क्या वह एच एम यानी कि होम मिनिस्टर बने रहते हैं। इनका कहने का मतलब है कि आप देखते हैं कि हिंदू राष्ट्र बनने की भी मांग उठती रहती है, तो हिंदू राष्ट्र बनाने वालों पर कार्रवाई क्यों नहीं होती है, ये ये करें। और खालिस्तान देश बनाने पर हम बात करें तो हम पे कार्रवाई क्यों होती है, ये कहा जा रहा है। और अभी आपने देखा हो कुछ समय पहले इनका एक साथी गिरफ्तार हुआ था पंजाब थाने में, आपने देखा होगा इन्होंने बड़ा हंगामा काटा था, उसे छुड़ा ले गए थे। अभी हाल ही में इनकी गिरफ्तारी हो चुकी है, तो इसलिए आप देखें ये चर्चा में बने हुए हैं। और देखिए एक बात और आपको बता दूं कि ये अपने देश की अगर अपने लोगों के लिए अधिकारों की बात करते हैं भारत में ही रहकर, तो मुझे लगता है कि बहुत सारे लोग इनके समर्थन में आते और हो सकता था कि हर पार्टी इनके समर्थन में होती, लेकिन अलग देश भारत से अलग देश बनाने की बात मुश्किल है और मुझे लगता है कि आज के समय में तो संभव नहीं है। जब उन्नीस सौ सैंतालीस में आप देखते हैं कि देश बंटवा बट रहा था और सभी रियासतों को आज़ादी की मिली हुई थी कि जहाँ जाना है जा सकते हैं, तब अलग नहीं हो पाया कोई, तो आज मुश्किल है। और ये हिंदू राष्ट्र की बात कर लीजिए, मुस्लिम राष्ट्र की बात कर लीजिए, भारत के परिप्रेक्ष्य में बात कर रहा हूँ, या सिख राष्ट्र की बात कर लीजिए, ये कुछ नहीं बनने वाला है। हमारा देश जैसा है वैसा ही रहने वाला है। यहाँ हिंदू भी रहेंगे, मुस्लिम भी रहेंगे, जैन, सिख, ईसाई, हर समुदाय रहेगा, अपनी भाषा बोलेगा, अपनी आज़ादी से जिएगा। क्योंकि आप देखते हैं हमारा संविधान जब तक है तब तक कुछ नहीं बदलेगा। हाँ, अगर आपको कोई एक, एक धर्म के आधार पर देश बनाना है तो आप संविधान को ख़त्म कर देंगे तो उसी दिन आप जो चाहें कर सकते हैं, क्योंकि संविधान इसकी इजाज़त बिल्कुल नहीं देता है।
और फिर अपनी अपनी राय है, देखिए सोच है अपनी अपनी, वरना आप देखते हैं कई धर्म के आधार पर देश हैं, उनकी स्थिति खास्ता बनी हुई है। हमारा देश आप देखिए सभी भाईचारे से रहते हैं, तो हमारे यहाँ स्थिति ठीक बनी हुई है। बाकी आप क्या सोचते हैं, अपनी अपनी राय दे सकते हैं और अपनी अपनी मांगे हैं, कोई भी कोई भी मांग रख सकता है। देश की आज़ादी है, संविधान ने अधिकार दिए हुए हैं और संविधान के भाग तीन को आप लोग पढ़ते होंगे, मौलिक अधिकार दिए गए हैं। आप कोई भी संगठन बना सकते हैं, बोल सकते हैं, आंदोलन कर सकते हैं, लेकिन वहाँ अपवाद रखे गए हैं कि आप ऐसा कोई काम मत करिए कि जो देश की एकता अखंडता को नुकसान पहुंचाता हो, शांति भंग करता हो। अगर ऐसा करते हैं तो आप देखेंगे तुरंत आप पर प्रतिबंध लगा दिया जाएगा, आपको जेल में उठाकर डाल दिया जाएगा। एक अभी P P F I, Popular Front of India, मुस्लिमों से जुड़ा हुआ एक संगठन माना जा रहा था, उस पर भी प्रतिबंध लगा है। यही आप देखेंगे शांति अशांति फैलाने की बात हो रही थी, उसी को ध्यान में रखते हुए। और इससे पहले आप देखिए आरएसएस, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, उस पर भी प्रतिबंध लग चुका था गांधी की हत्या के बाद। तो हमारे देश में कोई भी इस तरह का संगठन रहता है, कट्टरता फैलाता है, उस पर समय समय पर प्रतिबंध लगते रहे हैं। बाद में आप देखिए न्यायालय, सरकारें, राजनीति सब होती रही है तो छूटते भी रहे हैं। और एक बात हैरानी होगी आपको, उस समय जब आरएसएस पर प्रतिबंध लगा था ना, उस समय हमारे देश के गृह मंत्री और प्रधानमंत्री कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिसे आरएसएस बीजेपी अपना नेता मानते हैं। खैर वो बीजेपी कांग्रेस के नेता रहे हैं हमेशा से, बीजेपी के नेता नहीं रहे हैं, ये अलग बात है, अलग डिस्कशन का मैटर है। और किसी के बारे में जानना हो तो आप लोग नीचे नाम लिख सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे।